नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हमारे चैनल में आपको विभिन्न प्रकार की गांव पंचायत से संबंधित जानकारियां मिलती हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वो नरेगा से संबंधित, नरेगा की मजदूरी से संबंधित जानकारी पे है। आपकी एक दिन की मजदूरी क्या है, आपके अटेंडेंस का पूरा ब्यौरा, आपकी जो मजदूरी मिल रही है वो कैसे मिल रही, किस हिसाब से मिल रही है, कब तक मिलेगी, आपके ब्लॉक, आपके पंचायत से संबंधित सारे नरेगा की काम की जानकारी, सब कुछ सब कुछ इस एक वीडियो के माध्यम से आप जान सकते हैं दोस्तों। इसके लिए बस आपको इस वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहना है और जो मैं बातें बता रही हूँ वो एक एक पॉइंट आपको फॉलो करते हुए चलना है। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको आपके फ़ोन पे गूगल क्रोम को ओपन करना है और उसमें इस वेबसाइट का नाम लिखना है जो कि है सरकारी वर्दी। जैसे ही आप इस वेबसाइट का नाम लिखेंगे, आप देखेंगे आपके फ़ोन की स्क्रीन पर ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए गूगल पे ये ओपन हो जाएगा। ये डार्क ब्लू कलर का लिखा हुआ आपको दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पे ये दिख रहा है। अब उसके बाद से आपको आपके फ़ोन की स्क्रीन को ऐसे ऐसे आगे की ओर बढ़ाना है। तो ये देखिए जो पहला ऑप्शन है विलेज वर्क डेवलपमेंट, इसके सामने आपको व्यू मोर ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। इसी व्यू मोर पे आपको क्लिक कर देना है। जब आप व्यू मोर पे क्लिक कर देंगे तो आप देखेंगे कि आपका जो फ़ोन का जो स्क्रीन है उस पर ये सरकारी वर्दी की ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। यहाँ पे ढेर सारी डिटेल्स हैं, हिंदी में है, इंग्लिश में है, आ, हिंदी में ही है, इंग्लिश में नहीं है। हिंदी में आप सब कुछ आप फ्री टाइम में बैठ करके पढ़ सकते हैं इत्मीनान से, सब इंफॉर्मेशन के लिए ही आपके। अब देखिए दोस्तों, आपको नरेगा से संबंधित जानकारी चाहिए। यहाँ पे नरेगा से संबंधित दो बॉक्स बने, एक narega job card list और एक ऑल इंडिया नरेगा का रिकॉर्ड चेक करें। तो आपको पहले वाले पे क्लिक नहीं करना है, आपको दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, इस दूसरे वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे, ऑल इंडिया नरेगा का रिकॉर्ड चेक करें। ठीक, जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे आप नरेगा की ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाएंगे। ये देखिए नरेगा की ऑफिशियल वेबसाइट है, ये ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को सबसे पहले तो पोर्ट्रेट मोड से हटा करके लैंडस्केप मोड पे कर लेंगे, जैसे फुल वीडियो देखा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे आप देखेंगे आपको ये लोगो दिख रहा होगा, ये नरेगा का ऑफिशियल वेबसाइट है, यही सब उसके लोगो हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सबसे पहले ये जो ऐसे नॉर्मल सा एक मैथ्स का सवाल होता है उसको हल करके यहाँ पे लिख देना और फिर ये वेरीफाइड कोड पे क्लिक कर देना है। ठीक, क्या करेंगे आप, मेरे में घटाने के लिए दिया, आप में जोड़ने के लिए भी आ सकता है, वो अलग अलग ही रहता है। तो उसको आपको क्या करना है, सामने लिख करके वेरीफाइड कोड कोड पे क्लिक कर देना है। देखिए मेरा मैं लिख करके क्लिक कर दे रही हूँ, ये मैंने क्लिक कर दिया। ठीक, आठ। अब देखिए, अब यहाँ पे फाइनेंशियल फाइनेंशियल ईयर दिख रहा होगा आप लोगों को और एक ऑप्शन दिख रहा होगा स्टेट नेम, ये दोनों आपको भर देना है। अपने स्टेट का नाम आप भर देंगे, मेरे स्टेट का नाम उत्तर प्रदेश है, मैंने भर दिया। और फाइनेंशियल ईयर मतलब जिस ईयर का आपको देखना है उस ईयर का आपको यहाँ पे भरना है। ठीक है दोस्तों, जैसे ही ऐसे बोलेंगे आप, यहाँ पे देखिए आपने भर दिया सब कुछ। फिर यहाँ पे देखिए R one, R two, R three करके ऐसे सारे ऑप्शन आ रहे हैं। ये देखिए आर वन, यहाँ पे इसके जस्ट बगल में आर नाइनटीन लिखा हुआ है क्योंकि नीचे वो बढ़ते हुए क्रम में है, ठीक। फिर यहाँ आर वन के बाद आपको आर सेवन पे जाना है। ठीक है दोस्तों, आर सेवन पे आपको ऐसे आर सेवन लिखा हुआ ढूंढना है। यहाँ पे देखिए नीचे are to है, फिर आर थ्री है, आर फोर है, आर फाइव है, आर सिक्स और अब नीचे नीचे आने पे आर सेवन मिल गया है। ये देखिए आर सेवन आपको दिख रहा होगा फाइनेंशियल प्रोग्रेस करके। इस फाइनेंशियल प्रोग्रेस में आपको ये फर्स्ट ऑप्शन जो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इसी पर क्लिक करना है। ठीक है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए मैंने क्लिक कर दिया, देखिए ये साइट खुल रही है। अब देखिए पूरी साइट ओपन हो गई और यहाँ पे आपको आपके राज्य से संबंधित हर डिस्ट्रिक्ट का जो है वो ब्यौरा दिख रहा है। यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश मैंने सेलेक्ट किया था तो उसका है और यहाँ नीचे डिस्ट्रिक्ट लिखा हुआ है और यहाँ पे सारे डिस्ट्रिक्ट के नेम है, आजमगढ़, बांदा, बाराबंकी, चंदौली, मतलब सारे एक एक करके जिला का नाम दिया हुआ है। यहाँ पे आपको अपने जिला का नाम सेलेक्ट करना है। मेरे जिला का नाम आजमगढ़ मैं सेलेक्ट कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए इसको मैं जूम कर दे रही हूँ ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे। ये देखिए मैंने इस पर सेलेक्ट कर लिया, अब ये ओपन हो जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा साफ साफ, यहाँ स्टेट, फिर उसके बगल में डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पे ब्लॉक। अब आपको क्या करना है, ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करना है। अब ब्लॉक का नाम मेरे सेलेक्ट कर लिया मैंने अहिरौला, ठीक है, अहिरौला मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए यहाँ पे इतनी सारी चीज़ें, स्टेट हो गया, डिस्ट्रिक्ट हो गया, ब्लॉक हो गया। अब लास्ट में अंतिम आपको पंचायत सेलेक्ट करना है। पंचायत का नाम आप अपने सेलेक्ट कर लेंगे। मेरे पंचायत का नाम है अभयपुर। तो इसमें आपको नाम सेलेक्ट करना है और नाम सेलेक्ट करने के लिए आपको नाम पे क्लिक नहीं करना है, नंबर पे क्लिक करना है। मैं बता रही हूँ उसके लिए आपको क्या करना है। ये देखिए इसको मैं जूम कर रही हूँ यहाँ पे ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे। ये नाम है अभयपुर, इसके जस्ट सामने जाना है और ये जो पहला नंबर है ऑन स्किल वेज के नीचे जो पहला नंबर है इसी पे आपको क्लिक कर देना है। ये देखिए रेड कलर से दिखाई दे रहा है, इस पे 2.06 मेरे में मैंने इस नंबर पे क्लिक कर दिया। अब मेरे पंचायत से रिलेटेड जो काम हुआ था नरेगा में वो सबका डिटेल ओपन हो जाएगा। ठीक है, ये ओपन हो रही है साइट। अब देखेंगे आप कि ये सारा कुछ ओपन हो जा रहा है।
यहाँ पे दोस्तों अब आपको देख रहे होंगे आपके पंचायत को सेलेक्ट करने पे यहाँ पे ये पूरा स्क्रीन ओपन हो गया है। ये देखिए आपके पंचायत का नाम ऐसे लिखा हुआ होगा, यहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे आपका स्टेट है और उसके बाद यहाँ वर्क नेम में, वर्क नेम में वो काम हुआ रहेगा जो नरेगा का काम हुआ है, जिसका मजदूरी आपको लेना है या देखना है। तो यहाँ पे देखिए प्लांटेशन यानी कि किस चीज़ का काम हुआ है, वृक्षारोपण का काम हुआ है, तो यहाँ पे डिटेल है। अब देखिए वर्क नेम के जस्ट नीचे आपको क्या मिलेगा, एक नंबर मिलेगा, आपको इसी नंबर पे क्लिक कर देना है। मैंने देखिए इसी नंबर पे क्लिक कर दिया। अब देखिए स्क्रीन पर पूरा उस काम से रिलेटेड सारा जानकारी है। यहाँ देखिए पंचायत विकास खंड सब कुछ दिया हुआ है। ये कब से शुरू हुआ है काम, कब तक खत्म हुआ है ये भी दिया हुआ है। कार्य का नाम दिया हुआ है, कितने लोग थे, क्या थे, अब उसका डिटेल है। ऐसे आप स्क्रीन पे आगे बढ़ेंगे तो आपको दिखाई देगा। ये देखिए टोटल कितने लोग थे, नौ लोग थे। नौ लोगों के नाम हैं, उनका सारा डिटेल है, उनका बैंक का पूरा डिटेल है। फिर देख सकते हैं आप यहाँ पे अब उनका अटेंडेंस का भी डिटेल है। ये देखिए यहाँ पे कुल हाजिरी दिया हुआ है, इनकी चार हाजिरी है। एक दिन की मजदूरी दोस्तों क्या है, दो सौ तीस रुपये, तो इससे मल्टीप्लाई होकर नौ सौ बीस बना गया, यानी कि इनको टोटल नौ सौ बीस रुपये मजदूरी मिलेगी। अब देखिए ये सारे इतने ढेर सारे लोगों के नाम है, इन सब लोगों का यहाँ पे डिटेल है। अभी पैसा नहीं, यहाँ पे अभी पैसा नहीं आया, जैसे ही पैसा आ जाएगा तो यहाँ पे शो करने लगेगा। यहाँ पे देखिए मैं जूम करके दिखा रही हूँ, अकाउंट क्रेडिटेड डेट में वो आ जाएगा और स्टेटस में, स्टेटस में मेंशन करने लगेगा। लेकिन अभी नहीं आया क्योंकि ये सितंबर का ही काम है। यहाँ पे देखिए सितंबर तक ही काम हुआ है, तो हो सकता है नवंबर दिसंबर तक आ जाए, लेकिन आ जाएगा। तो इस तरीके से घर बैठे आप भी चेक कर सकते हैं दोस्तों, पंचायत से संबंधित सारी जानकारी, आपकी मजदूरी, आपकी हाजिरी, पैसा आया है नहीं आया है, काम कौन सा हुआ है, और सब आपको जानकारी घर पे ही मिल जाएगी। इसके लिए आपको कहीं पे जाना भी नहीं पड़ेगा दोस्तों। इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.